आप अनुभव का ये शब्द बहुत सरलता से यूज़ करते हैं, लेकिन इसे पार करना और असल में अनुभव करना, क्या ये मुश्किल है?
हम्म, हम्म, नहीं, मैं फिर से ये कह रहा हूँ, बहुत आसान है, <laughs> कुछ भी नहीं आपको करना होता है। आपको जैसे पता चलता है कि ये सत्य मेरे भीतर है, मुझे वहाँ तक पहुँचना है, और आप अपनी प्रार्थनाओं के साथ, you know, अपने, अ, अ, समझ के साथ, ज्ञान के साथ, ईश्वर के साथ के साथ लेके लेते हुए आप जैसे आगे बढ़ते हो, आप उसे अनुभव करना शुरू करते हो। तो इसके लिए आप जैसे अपने मन में सोचोगे, आप ये तो बहुत मुश्किल लग रहा है, शायद मैं कर नहीं पाऊंगी, मतलब ये कुछ अलग है, पर ऐसा बिल्कुल नहीं है। जहाँ पर हो आप, जहाँ जहाँ आपका शरीर जाता है, मन जाता है, दिल जाता है, साथ साथ आपके आध्यात्मिक स्थिति भी चलती है। जैसे आप उसे कनेक्ट करोगे, एक संबंध बनाओगे सत्य के साथ, आपको सब कुछ हासिल उसी क्षण हो जाएगा। उसके लिए आपको हिमालय नहीं जाना है, कोई आश्रम भी नहीं जाना है। बैठे बैठे जहाँ पर हो, आंख बंद करो, अनुभव करो, शुरुआत तो कर लो।
हाँ जी, बिल्कुल। <laughs> इसमें कर्मा का कुछ रोल है?
ज़रूर, कर्म बहुत महत्वपूर्ण अपना एक रोल निभाते हैं इसमें कि अच्छे कर्म हैं तो बहुत सहजता के साथ आप आगे चल पाओगे। आपको सहायता करेगा, एक you know एक वातावरण निर्माण करके देगा आपको अपनी आध्यात्मिक प्यास को बुझाने के लिए। अगर कर्म ठीक नहीं है तो तकलीफ बढ़ सकती है, तो वहाँ पर शायद आप आध्यात्मिक प्यास के पास नहीं देख पाओ। पर इस पे भी एक अच्छी चीज़ ये होती है कि कई बार दुख में जाते हैं हम, सबसे पहले भागते हैं ईश्वर की तरफ। आप कुछ करो, आप ये सब देख रहे हो, मैं तकलीफ में हूँ, आपने कैसे देख लिया ये सब। तो ये भी एक मौका है कि आप ईश्वर से जल्दी संबंध बना लेते हो। तो दुख में भी ईश्वर मिल सकता है और पूर्ण सुख प्राप्त होने के बाद भी आध्यात्मिक स्थिति बन सकती है। दोनों तरीकों से हो सकता है। तो कर्म होते हैं, सुख और दुख बनाते हैं, दोनों में से भी आप ईश्वर को देखोगे तो आपका अंतिम पड़ाव बहुत जल्द आपको मिल जाएगा।
लेकिन ईश्वर इतने 7.5 बिलियन लोगों की बातें सुन सकते हैं?
हंड्रेड परसेंट मतलब ज़रूर सुन सकते हैं, बिकॉज ईश्वर एक नहीं है ना, सबके दिलों में है, सब जगह फैला हुआ है। तो उनका जो वास है, उनका जो अस्तित्व है, कन कन में है, सभी के दिलों के भीतर है ही है। तो वो सभी को अनुभव कर लेते हैं, सबकी इच्छाओं को समझ लेते हैं।